नमस्कार मैं हूँ शेफालिया आप देख रहे हैं दखाल नियूज आज मेरे साथ 36 कड़ के सबसे प्रिये लेता बाबा टिये सिंग्देश जी हैं स्वास्त मंतरी हैं दादा आपको प्यार से सब बाबा कहते हैं और सब की बेहत दिली इच्छा है कि एक बार आप मुख्यमं मंतरी बन जाएं क्या लाइन है यह सब तो देखिए हम लोग चुन के आते हैं बहुमत आती है तो सरकार के हिससे बनते हैं और फिर पार्टी के जो हमारे वरिश होते हैं विधायकों की सला इत्यादी जो क्रम चलता है और अंतता सब की सला से हाइकमान जो निर्ने लेता है उस हिसाब से फिर जिम्मेदारियां मिलती है यहां पर बात 50-50 टरन वर्टी थी कि धाई साल भुपेश बगेल की सरकार चलेगी फिर धाई साल बाद आप को मुखमंतरी पर बढ़ाया जाएगा उस पे क्या विचार चल रहे हैं सरकार यह तो व्यक्तियों की नहीं होती पा पांस दिन के लिए रहेंगे, पांस साल के लिए रहेंगे, पंदरा साल के लिए रहेंगे, लेकिन मौखेक अग्रिमेंट तो था यह कंसल्टेशन कई प्रकार के होते हैं लेकिन निर्ने जो होता है वो कोई ऐसा स्थाई ठपा असील ठपा लगा हुआ और फिर रेजिस्ट तो चार मेहने में हमने तीन मुख्य मंत्री देखें. लेकिन जो तिरादित्य सिंद्या भाग चुके थे और वो शायद इसलिए साइड हो लिए. आप के मुख्यमंत्री पत के लिए इतनी देरी आला हाइकमान क्यों लगाया है? कहीं कोई ऐसा तै नहीं रहता कि ऐसे होगा राजनिती में या किसी भी फील्ड में लचिलापन रहता है ओपनेस रहती है आप मीडिया में हैं आप किस थान पे काम करेंगी किस मीडिया चैनल के साथ रहेंगी फिक्स नहीं रहता है कैरियर है और समय के हिसाब से इसमें तबद ये समय आपका सही समय नहीं है क्या मुख्मंत्री पत्रे आसीन होने का? ये तो सितारिफ जानेंगे. अब सवाल के जवाब जरूर बाबा घुमा घुमा के दे रहे हैं, मैं फिर वहीं आ रही हूँ कि 36 गड़ की चंता दिल से चाहती है, कहते हैं कि बच्चा जब तक रोए नहीं मा भी दूद नहीं पिलाती, क्या आपने मांग की है कि मुझे अब यहाँ पर बिठाया जाए? एक छोटे बच्चे की बात होती है, जो बोल नहीं पाता, तो उस समय यह कहा जाता है कि बच्चा रोता है तो मा दूद पिलाती है, हम लोग तो व्यस्क हैं, हम लोग बोल भी सकते हैं, हमारे अभी भावक हैं, हमारे सीनियर्स हैं, वो जानते भी हैं, देखते भी हैं, सारी चीजों से हम सब भेगे रहते हैं, तो कोई ऐसी बात और मेरा इस वभाव भी नहीं है कि अल्ला गुल्ला करना, ये मांग करना, अशिष्ट मुझे लगता है कभी-कभी इसको कमजोरी माना जाता है, कोई कमजोरी की बात नहीं है ये अपनी-पनी शैली होती है, अपने तरीके होते हैं काम करने के मैं हमेशा से इस बात पे मैंने विश्वास किया है कि मेरा जो लीडर्शि elbow है, वो मुझे जो जिम्मधरी देगा, मैं निभाओंगा मैं बार-बार क्रिकेट की बात करता हो कि क्रिकेट का खिलाडी भी रहा, प्रेमी भी रहा, थोड़ी बहुत क्रिकेट खेलता था तो टीम के जो हमारा प्रबंदन था, टीम के जो हमारे कप्तान थे, कभी मैं कप्तान रहता था तो बहुत अलग होती थी, मैं फिर जिम्मेदारियों को यहाँ खड़े हो, वहाँ बोलिंग करो, अब आप बोलिंग करो, यह सेट नहीं रहता था कि पहले तीन ओवर यह करेगा फिर 6 ओवर यह करेगा, फिर 2 ओवर यह करेगा, परिसिती के हिसाब से, कभ फिल्डिंग कहा करना, किसको कहा खड़ा करना, क्रिकेटी भाशा मैं पूछू, कप्तानी आपको कब मिल रही है, कप्तान भी बनते-बदलते रहते हैं, हमने देखा कि गावसकर कप्तान भी रहे और दूसे के कप्तानी में भी खेले, हमने तिंदुलकर जी को भी देखा, कप्तान भी रहे, एक युवा की रूप में आए, खिलाडी भी रहे, और कप्तान बनने के बार टीम के हिस्से भी रहे, तो यह चेंज होता रहता है, कोई फिक्स्ट इसमें ऐसा नहीं रहता कि यह होना है, इतने से इतने बजे तक यह होगा, या इतने से इतने महिने तक यह होगा, फिर यह होगा, फिर यह होगा, फिर यह होगा, फिक्स नहीं रहता है, आपको च्छतिसगर की जनता बहुत पसंद करते हैं, आपने स्वास मंतरी रहते हैं, च्छतिसगर की जनता के लिए बहुत भलाई के काम, बहुत अच्छे काम किये हैं. चत्तिस गड़ की जनता के मन में कहीं ना कहीं ये अब बहुत प्रबल तरीके से आ चुका है कि बाबा एक बार मुख्यमंत्री बन जाएं तो हमारा प्रदेश और तरक्य करेगा. तो चत्तिस गड़ की जनता के लिए ही सही, आपने डिमांड तो की होगी? डिमांड शब्द उप्योग नहीं होना चाहिए. हम ये मानते हैं कि घर है तो सब को मालूम होगा. मैं स्कूल में पढ़ता था या कॉलेज में पढ़ता था तो मेरे माता पिता जानते होंगे कि क्या क्या चीज क्या आवशक्ता हो सकती है या क्या इनके मन में होगा. बस में जाते हैं, ट्रेन में जाते हैं, तो किस प्रकार का प्रबंदन करना? मैं college में दिल्ली में पढ़ता था तो माता पिता जानते थे कि pocket money की वी जरूत होगी उनने तेखिया 100 रुपया देना तो मेरे को 100 रुपय pocket money मिलती 1000 भी मिल सकती थी मेरे को कभी motorcycle माता पिता ने दी उनने कहा कि अच्छे से चलो समाने एक student के रूप में चलो मैंसوس नहीं हुई तो मांगवाली बात नहीं होनी जाहिए लेकिन लोगों के मन में रहता है जहां पर आप है कि जम्हेदारियों मिलें यह समय के साथ में तव clinical पराइटीज तो बनते हैं नहीं बनते हैं वब समय नरभ़ करता है लेकिन अगर आप 36 गर के मुख्यमंत्री बनते हैं तो आपकी प्राइटीज क्या रहेंगे ये तो उसके बाद बोलना ठीक होगा नहीं तो ये हो जाएगा कि इसने तो अपने आपको अभी से मान लिया मुख्यमंत्री ऐसा नहीं करना चाहिए समय आएगा जो भी कैप्टन होता है वो कैप्टन बनने के पहले बनेगा कि ये ये नहीं मालू पहले ही से आप बोल दो कि हमारी रणनीती ये रहेगी तो ऐसा हुना भी नहीं चाहिए आपने कहा कि लोगों के मन में रहता है तो सभी के साथ जुड़े हुए रहते हैं परिवार के लोग हो गए, इश्मित्र हो गए, सहयोगी साथी हो गए कई लोगों के मन में आपके लिए सभाव नहीं रहती है तो सभी के साथ रहता है जो भी अगर राजनीती की ही बात करें तो सीनियर लीडर्स है तो ऐसा नहीं होता है कि किसी एक के साथ ही भावना बनी रहे अगर नहरू जी थे तो सादार पटेल भी थे गांधी जी थे तो सुभाज चंदर बोस भी थे तो हर स्थर पे आप दुनिया में कहीं भी देखेंगे तो ये नहीं होता है कि किसी एक के लिए ही सभी की भावना हो अलग-अलग विचार, अलग-अलग शैली, अलग-अलग कार शैली, अलग-अलग विचार धारा तो लोग एक टीम के अंदर भी, एक परिवार के अंदर भी अलग-अलग लोगों को अपना इतने थोड़ा से ज़्यादा थोड़ा से कम, साथ थोड़ा से ज़्यादा थोड़ा से कम ये स्थिती बनी रहती है। ये गलत है, अगर किसी सरकार के पास अधिकार हैं, तो अधिकारों का उप्योग जाइज है, दुरुप्योग ना जाइज है और ये स्विकार नहीं है, तो कोई सौफ्ट्वेर ऐसा है दुनिया में, तक्निकी तरक्की होती रहती है समय समय पर, ऐसा सौफ्ट्वेर अगर नि कामले हैं कोई आर्थिक दुराचार की बातें हैं उधारन के लिए अगर कोई ऐसी बातें हैं जिसकी जानकारी राज तंत्र को होनी चाहिए देश के हित के लिए समाज के हित के लिए और उसके लिए आप किसी तक्निक का उप्योग करते हैं तो उसको जायज माना जाता है उस को आप अनौन्स नहीं करते कि हम टीयस बाबा की वो स्नूपिंग कर रहे हैं इनके उपर हम जासूसी कर रहे हैं लेकिन रेकॉर्ड में बकाइद आदेश होते हैं फाइल में रहता है कि यह यह जानकारियां हैं ऐसी सूसनाय मिल रही हैं तो हमको टीयस सिंग्दियो की निगर आनी करनी हैं बिना उन कारणों के अन्य उपयोग के लिए अगर आप ऐसे तक्नीका इस्तिमाल करते हैं जो केवल राज्य के सरकारों को कंपनी ने उपलब कराई है देश हित में तो ना जायज है राजनितिक उपयोग आप कर रहे हैं मेरे बारे में कौन बुरा बोल रहा ह कहीं कोई किसी और के साथ संबन तो नहीं बना रहा राजनितिक उसकी जानकारी के लिए आप कर रहे हैं याने राजनितिक दुरुपयोग अगर आपने ऐसे सौफ्ट्वेर का या ऐसे तक्नीक का किया जो देश की सुरक्षा के लिए उपयोग करने के लिए साज़ा कराई गई हो या उपलब कराई गई हो तो ये प्रजातंत्र की भी प्रक्रियाओं की हत्या निजता की भी हत्या नियमों का भी उलंगन ये इस श्रिणी में आता है और ये निंदनिय भी है और स्विकार नहीं है जासुसी तो हुई है केंद्र सरकार मना कर रहे हैं कि हमने नहीं को उपलब्ध ही नहीं कराते हैं देश की सरकारों के लावा या सरकारों के लावा हम ये सौफ़वेर उपलब्ध ही नहीं किसी को कराते हैं केवल हम गवर्मेंट्स को कराते हैं अगर ये सौफ़वेर केवल गवर्मेंट्स को उपलब्ध कराया जाता है तो इसके इस्तिमाल अगर जासुसी हुई, तो इसका कारण किया था? देशित इतिदी, इतियादी समाजित है क्या? अगर नहीं, तो यह अपतिजनक हूग hard है, दूसरा आपने इसकी वेधानिक क्रियाएं, विधिवत क्रियाएं जो होती है जासुसी कड़ने की, उनका पालन किया? किया, अगर नहीं किया तो आपने गलत किया, ये किसी और के पास हो ही नहीं सकता, हमारी देश की सरकार क्या इतनी गैस जिम्मदार है कि जो यंत्र केवल उनके पास हो सकता है, वो उन्होंने आपको मेरे को उपलत करा दिया, कि हम लोग जासुसी कर रहे हैं, तो तो उस लीक का जिम्मेदार कौन है? वो सरकार जिसको वो तक्नीक उपलब करेगी. और अगर लीक नहीं हुआ और आप ही ने कराया, तो और गंभीर बात. कि जानते हुए, समझते हुए, देखते हुए आपने वो काम कराया जो की गैर कानूनी है. आपने स्वास्त मंत्रे रहते हैं, फास्ट पेज देख ली, कोरोना की सेकिंड वेव देख ली, थर्ड वेव का चल रहा है क्या आने वाली है? चटिस गर्में क्या आरियां क्या है? आने वाले समय में बच्चे जादा प्रभावित होने वाले हैं. ये बात केवल वहां से चली कि 18 साल से उपर के जो नागरिक हैं, उनको टीका लग जाएगा. तो वो सुरक्षित हो जाएगे. अब जो बचेंगे वो कौन है? 18 साल से नीचे. तो अगर करुना से गंभीर वो हो सकते हैं. तो बचे कोन? बचे. तो ये हो गया कि बच्चों को कुछ हो सकता है. यानि कोई ऐसा वेरियंट आगया या ऐसा कोई म्यूटेशन हो गया कि वो बच्चों को प्रभावित करेगा? ये सही नहीं है. अभी भी जो दूसरे लहर में हमने देखा, ये ऐसी भी आएं कि बच्चे बड़ी संख्या में प्रभावित हुए संख्या बच्चों की बढ़ी कुल प्रभावितों में उनका प्रतिशत पहले वेव की तुलना में करीब करीब बराबर ता बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आया तो तीसरे लहर में वैक्सिनेशन के उपर ये माने पर जादा या कम होगी, संख्या नहीं, प्रतिशत्ता, संख्या मुझे नहीं लगता है कि बचों की तुलनात्मक संख्या जादा दिखेगी, बड़े क्योंकि सुरक्षा में आ गए, उनकी संख्या कम होगी, ये पहले 100 बच्चे प्रभावित होते, 1000 बड़े प्रभाव थी, अभी डेटा आ रहा है कि ऑक्सीजन की कमी की वज़े से किसी की मृति नहीं हुई है, सभी राज्यों से डेटा मांगा गया, चतिजगर ने भी कहा हमारे आँबी कोई ऑक्सीजन की कमी से मृतिय नहीं हुई है, क्या ये पूरी तरीके से सच है? ये कोई मान नहीं पा रहा है, कि इतने बड़े महामारी में और इतनी बड़ी ऑक्सीजन की कमी की स्थितियां बड़े-बड़े महानगरों में देखी गई, चतिजगर में ठीक है सर्प्लस ऑक्सीजन प्रडूइसिंग स्टेट था, तो ऑक्सीजन की कमी हमारे पास नहीं थी, प्रबंदन की कमी हो सकती है oxygen की कमी 36 गर्श में नहीं थी दूसरा राज सभा में जो प्रशन आया उसमें मानिय केंदरी मंदरी जी ने ये कह दिया कि राज की सरकारों ने अपने जवाब में ये कहा है कि हमारे हम oxygen से मृति हुई नहीं oxygen से मृति हुई कि नहीं एक अलग बात राज सभा में जवाब देना कि हम तो राज सरकारों के डाटा को बता रहे हैं तो राज सरकारों से तो कभी पूछा ही नहीं गया आज आप पूछ रहे हैं आप विक्तिगत, मीडिया, सामुहिक रूप से आज मीडिया हम लोग से पूछ रहे हैं इसके पहले किसी ने हम लोगों से नहीं पूछा कि oxygen के कमी से आप कहा मृत्य हुई क्या तो सरकारों ने तो पूछा ही नहीं तो यह जो जवाब उनने दिया वो गलत है परिस्थिती अपने जगह है 36 गड़ में भी हमारे पास रेकॉर्ड नहीं है लेकिन हो सकता है कि कहीं मृत्य हुई हो कहीं हमारे ध्यान में वो बात नहीं आई हो हमको जानकारी ना दी गई हो जो हमारा नीचे का अमला है चूख हो सकती है उसके लिए audit हमने फिर से इंस्टर्ट कर दिया है प्रिंस्पल सेकेर्टरी साथ से परसुई मैंने बात कि एक मार्च जब से दूसी लहर चालू होने के ठीक पहले से एक मार्च सीधार सारे जितनी मृत्य हुई है इनका audit एक बार फिर से कराई है ये oxygen की कमी के कारण जो बाते आती है आई 36 गड़ में भी ऐसा नहीं है कि ये नहीं आई तो उसको हम लोगों ने तस्दीक भी कराया मेरे विधान सभा में भी जो मेडिकल कॉलेज है वहां से भी बात है कि oxygen कुछ समय के लिए कट गया था oxygen था लेकिन जो operator है उसने switch चालू करने बंग करने में देरी की क्या उसके कारण को इस्तिती बनी क्या मान लिजे कि किसी patient की मृत्यू हुए तो patient की मृत्यू क्या जब तक उसने switch on नहीं किया था off नहीं किया था तब तक उस कारण से तो नहीं हो गई इसकी भी हमने जांच की डोंगर गाउं में चार patients की बात आई एक राजनेतिक संस्थान है उन्होंने इस बात को उठाया था मीडिया में ये बात आई थी उसकी हमने जांच कर रही कल फिर मैंने उसकी रिपोर्ट बुलाई क्योंकि सब पूछ रहे है कि स्तिती क्या है 17 सिलिंडर उस दिन उस अस्पताल में उपलब थे और ऑक्सिजन कॉंसेंट्रेटर अलग से वहां पर अस्पताल में उपलब था तो ऑक्सिजन के कमी के कारण इम्रित्यू हुई ये बात उसमें थाबित नहीं हो रही थी राजनान गाउं में भी ये बात आई ऑक्सिजन जो सिलिंडर की सप्लायर थे उनमें कॉंपटिशन था एक ने दूसी की शिकायत लगई ऑक्सिजन देने में सप्लाइ करने में उसने कमी की सप्लायर ने तो दूसरे ने शिकायत लगा दी कि ऑक्सिजन के कमी के कारण ऐसा हो गया वैसा हो गया, पता किया गया तो मैदान पे वो सिती नहीं कई बार इस प्रकार के कॉम्पटिशन को भी एक न्यूस बना कि अगर किसी टीवी चैनल में अकबार में दे दिया जाता है तो उस विश्वास पे वो प्रकाशित भी हो जाता है पता करने पे फिर ये जानकारी लगती है कि बात तो कुछ और थी आग लग गई, ब्लास्ट कर गया सिलिंडर, ये भी छपा शतिसगर के संदर में मैं बता रहा हूँ वहां जाके पता किया गया तो केबल ऑक्सिजन को चेंज करते समय उसके प्रेशर से जो लीक होता है, जो स्टाफ था उस समय कर रहा था तो हला हो गया कि फट गया, फट गया सिलिंडर फट गया, जब हला होता है तो उनको हटाना भी पड़ता है एक कमी ना हो प्रबंदन में ये असंभव है ये मान के हम लोग चलते हैं कि कहीं कमी भी हमारे अमले से हो सकती है कुछ भी नहीं, हम तो जो करेंगी सही करेंगी, कभी गलत करी नहीं सकते जो कुछ सवाल उठारा है, ये बिल्कुल गलत उठारे, ऐसा नहीं हो सकता आपको संवेदन्शील होना पड़ेगा जवाब Дे होना पड़ेगा खुला रहना पड़ेगा, पारदर्शी रहना पड़ेगा कहीं भी कोई बात आए आप उसकी तस्दीक करें गलती हुई है उसको सुधारिय भविश्प नहीं होना चाहिए तो गंभीर गलती है अगर किसी की मित्ती होगे बहुत गंभीर बात हो जाती है फिर भी यह हम लोग का तरीका रहा है और अपने आपको सुधारते रहने का प्रयास हम लोगों ने शुरू से किया दादा मैं एक बार फिर आपको 36 गर से दिल्ली ले जाना चाहते हूं बिली में इस वक्त क्या चल गए? राष्टे अध्राक बात चल रहे है कि किसी को कारवाख अध्रीक बनाकर बठाए जा सकता है कमनाज जी का भी नाम आ रहा है आपको क्या लगता? तो मेरे कारेशेत के बाहर की बात है चर्चाएं होती रही है मैं तो स्पष्ट देखिए मेरा जो निजी मामना है कोई ये आगे पीछे खुश करने वाली बात नहीं है मेरा ये मानना है कि रहुल जी को प्रेजिडन बनना चाहिए और उसका कारण ये है कि आज कॉंग्रेस में अगर कोई व्यक्ति है जिनको कॉंग्रेस के अंदर लोग निर्विबाद रूप से सबसे ज़्यादा स्विकार करते हैं तो रहुल जी है तो हमको अगर पार्टी के धाचे को और संगठन को एक सूत्र में और मजबूती से बांद के आगे ले जाना है तो उसके केंदर के रूप में रहुल गांदी जी सबसे उप्यूक्त मैं मेरे लीडर है तो खुश करने वाली बात मैं इसलिए ऐसा कह दूँ उसके अत्रिक की बात मैं कह रहा हूं कि ये मेरा आकलन है सुनिया जी एक उमर की भी बात आती है जब तक वो एक छुक हैं जब तक वो काम संभाल सकती हैं कोई विवाद की बात नहीं है लेकिन अगर परिवर्तन आना है आपने पूछा परिवर्तन की बात हो रही है तो मेरी समझ में सबसे उप्यूप रहूल गांधी जी है आप देखिए हर इशू में जो विपक्ष है वो एकी आदमी को टार्गेट करता है वो Congress Party से भी उनको मतलब नहीं रहता रहुल गंदी रहुल गंदी वो कुछ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं हर चीज की मर्ज रहुल गंदी तो रहुल जी को अब दवा बन जाना चाहिए राहुल जी अभी तक दवा नहीं बने है, राज्य सरकारों में बिमारिया बढ़ती जा रही है, तो कहीं ना कहीं, राज्य सरकारों में जहाँ जहाँ कॉंग्रेस है, जहाँ कॉंग्रेस शाशित राज्य जो है, बिमारिया बढ़ती जा रही है, दवा अभी अपना काम शुर बहुत ज्यादा open forum है कई बार परिवारबाद से दूसी चीजों से इसको जोड़ के इसकी आलुसना की जाती है लेकर जितनी प्रजातांत्रिक छूट Congress के अंदर है विरोध करने तक को और शिशस नित्रित को उस विरोध को सेहने को आप आज देश की शीर्ष में जिस राजनेतिक दल का प्रभुत्व है जो सरकार चला रहे हैं उनके खिलाफ आप कुछ बोल के तो देखे क्या होता है E.T.I.D. और फलाना धिमकाना पता नहीं क्या क्या हो जाता है आप कुछ बोल नहीं सकते और बोल दिया तो देश द्रोही हम ऐसे प्रजात तंत्र में रह रहे हैं कि जगर आपने हां में हां नहीं मिले हां में हां याने कि अलग विचार की सोतंत्रता है कि नहीं उसको आप ऐसी आलोचना मान लेते हो कि आपने तो हमको बोल दिया, हम दिन है कह रहे हैं, रात है आपको कहना पड़ेगा मिस्टर, नहीं तो ठीक नहीं है, यह जो वातावरन है, यह कॉंग्रेस में मैंने नहीं देखा, लीडर्शिप है, शीर्ष लीडर्शिप है, उसकी बात की ऐहमियत है, उसके बात आदेशो मूर्लियों को मानते हुए तो मैंने Congress में जितना देखा मैंने भादपा में नहीं देखा या Communist Party में नहीं देखा या BSP में नहीं देखा या सपा में नहीं देखा अब तो लोग जन्शक्ति पार्टी भी हमने देख ली तो एक जो ये काम करने का तरीका है Congress का और मुझे खुशी है शायद अन्य कारणों में एक ये भी बड़ा कारण होगा कि मैं Congress के साथ हर परिस्ति के बावजूद भी जुड़ा रहा परिवार आज 5-6 पीड़ी हो गया हम लोग को कि हम लोग का परिवार Congress के साथ अडिग रहा है ये दूसरे में नहीं दिखता और इन परिस्तियों में Congress से भविश्च के लिए सबसे बड़ी चुनोती अगर विपक्ष ने किसी को माना तो राहुल जी को माना और उनकी image को damage करने के लिए जितना किया जा सकता था ये विपक्ष ने किया उन्होंने देखा कि इनका राहुल गांधी राहुल गांधी राहुल गांधी राहुल गांधी राहुल गांधी आज करुणा के समय हम चर्चा करुणा की बातें कर रहे हैं आप इसले देड़ साल में देखिए सवा साल में देखिए राहुल जी ने समय के पहले परिस्तिती के आने के पहले करुणा स संबंदित जितनी बातों को उठाया वो घटित हुई कि नहीं चाहे आर्थिक विवस्था की बात हो चाहे प्रबंदन की बात हो चाहे टीका करन की बात हो चाहे सामाजिक जो कोविट प्रोटोकॉल की बात हो रही है हर चीज को आज यह जो ऑक्सिजन की डेट्स की बात आ रह ही है। कॉंग्रीस आशेठ राज भी है तो रहुल जी ने तो यह नहीं कहा कि कॉंग्रीस आशेठ राज में प्सिजन सिम्रितिव की बात नहीं है और जगा है।। उनने तो पूरे देश के लिए ऐसी बातें कही भी हो सकती है तो हम लोग भी उसके लिए जवाब दे हैं राहुल जी ने हम लोग को अलग करके नहीं बोला कि पंजाब इससे बाहर है, राजिस्थान इससे बाहर है 34 गड़ इससे बाहर है, महराश में हमारी साजा सरकार है जारखन में हमारी साजा सरकार है अने राज्यों में हमारी साजा सरकार है आप से हम सवाल नहीं करेंगे, आप जो कर रहे हो सब ठीक है उन्होंने पूरे देश के लिए कहा, इंक्लूडिंग अपने पार्टी के राज्यों के संदर्ब में भी, जैसे आप ने सवाल किया, उनने सवाल किया तो हमने इमेजेटली ओडर किया कि नहीं आप फिर से ओडिट करिये आप जानकारी लीजे कि कहीं चूक तो नहीं हुई राहुल जी तो नहीं कह रहे ना कि 36 गड़ बहुत अच्छा, एक भी मृत्यों औक्सिजन की कमी से 36 गड़ में नहीं हुई पंजाब में नहीं हुई है, महराश में नहीं हुई है तामिलनाडू में नहीं हुई है, जारकर्ण में नहीं हुई है यह तो नहीं कह रहे यह है लीडर्शिप जिस कारण से मेरा यह मानना है कि दूरदर्शिता गंभीरतम स्तर पे तकनीकी रूप से और रिसर्च के छेतर में ग्यान रखने वालों से बिना प्रचार के लगातार इंटरेक्शन करके उन्य विचारों तक पहुंचना उन निन्य तक पहुंचना जो देश के लिए सबसे अच्छे साबित हो सकते हैं नजदीक से मैंने उनको जितना मुक्ब मिला है बहुत हम लोग नस्दीक तो नहीं रहते हैं लेकिन जितना में अनुभव रहा है जितनी उनके मन में देश के लिए अच्छी करने की सोच है समानी रूप से ऐसा लुझता है यह सारी बातों को ध्यान में रखके मैं यह कहता कि आज Congress Party को अगर President Change हमको करना है तो Rahul जी सबसे ज़्यादा suitable कल के दिन भी होगा तो टार्गेट Rahul जी होने वाले हैं लीड कोन करेगा हमारे पार्टी का लीडर हम किसको मान रहे हैं हम दिल से Rahul जी को मानते हैं अभी इलाज नहीं हो रहा लेके इन फ्यूचर रहूल जी जब आएंगे तब इलाज होगा एक चर्चा और निकल के आती जब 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 बाबा का नाम आता है मुखमंत्री के लिए तब भुपेश बगल ऐसा कुछ करते हैं कि दिल्ली वाले निर्ने नहीं ले पाते क्या ये नहीं मेरको नहीं लगता है कि ऐसा कुछ है ऐसी बहुत सी खबरे आती हैं कि पहले कलेक्टर और इन सब के ट्रांसफर रुके हुए थे कि सरकार में मुखमंत्री जी बदलेंगे और उसके बाद होगा फिर अचाना से भुपेश बगल ने एक लिस्ट निका ली तब ये होने लगा शायद अभी मामदा ठंडा पड़ गया है ये तो एक साथ होने वाली घटना क्रम हो सकता है क्योंकि जब तक आदमी जिम्मेदारी के स्थान पे है तो समय नहीं देखता वो तो निरंतरता देखते हैं कि मेरे को आज के दिन काम करते रहना है जो आने वाले कल और आने वाले समय के लिए भी उपयोगी बना रहेगा वो ये तो नहीं देखके काम कर सकते कि पता निकल क्या होने वाला है तो कुछ करूई मत तो तो परहल इसे सा जाएगी सरकार चलेगी कैसे अगर हमेशा जैसे मैंने उतरा खंड का उधारन दिया चार मेने में तीन नाम तो तो काम ही नहीं होगा जो भी रहेगा अगर उनके दिमाग में यह है कि कल के दिन हम बदल सकते हैं जो किसी के लिए भी संभावना बनी रहती है तो काम कैसे होगा तो वो बात नहीं रहती जो जब तक हैं तब तक अपनी सोच के हिसाब से उनके जो सलाकार हैं जो राय वो लेते होंगे खुद का उनका अनुभव है उसके हिसाब से जो बहतर समझते हैं वो हिसाब से निर्णे लेते रहते हैं आप सुन रहे थे बाबा टियस सिंग देव जी को और डादा ने बहुत इस पश्ट शब्दों में कहा है कि वो दिल्ली के निर्णे का इंतिजार कर रहे हैं क्योंकि जो कॉक्रोच से रज जाए वो मेरी क्या रक्षा करेगा वह कॉक्रोच छोड़कर तुम्हारी पूरी लाइफ एक दम से क्योर है स्मार्ट लोगों की क्लियर है प्राइरिटी पाकि सब बाद में फोरेवर वाले रिलेशन्शिप से पहले लाइसी संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने ता चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकडंडियों से सड़कों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राजडीती से कूटनीती त दखन न्यूद आप क्या आप देख रहे हैं दखन न्यूद